दोस्तों, हम सब बचपन से इंटरनेट चलाने के लिए GPRS का यूज़ करते आ रहे हैं, पर क्या आप जानते हैं आखिर ये GPRS है क्या और कैसे ये इंटरनेट चलाने में हमारी मदद करता है? तो देखते रहिए इस वीडियो को। आज मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित, आप देख रहे हैं Technandan. Let's start. दोस्तों, GPRS जिसकी फुल फॉर्म होती है General Packet Radio Service, यह एक वायरलेस कम्युनिकेशन नेटवर्क है। किसी मोबाइल नेटवर्क में GPRS के द्वारा हम डेटा या इंफॉर्मेशन को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में सेंड या रिसीव करते हैं। GPRS core network 2G, 3G और WCDMA mobile network को इंटरनेट जैसे एक्सटर्नल नेटवर्क में आईपी पैकेट ट्रांसमिट करने की परमिशन देता है। दोस्तों, GPRS एक 2.5G नेटवर्क है क्योंकि यह सेकेंड जनरेशन और third generation cellular communication standard network है। GPRS में डेटा रेट्स 56 kbps से 114 kbps तक होती हैं। इसका प्रयोग मोबाइल फ़ोन से इंटरनेट एक्सेस करने के लिए किया जाता है और इससे video conferencing and multimedia website को भी एक्सेस किया जा सकता है। दोस्तों, GPRS को European telecommunication standard institute ETSI द्वारा Cellular Digital Packet Data CDPD और i-mode packet-switched cellular technology के रिप्लेस में इस्टेब्लिश किया गया था, जिसको अब third generation partnership project 3GPP द्वारा मेंटेन किया जाता है। दोस्तों, बस फिलहाल के लिए ही इतना इस वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.